नमस्कार आप लाई बिहार देख रहे हैं मैं हूँ राज मोहंतिवारी देखिए केंद्र में NDA की सरकार आज बनने जा रही है प्रधान मंत्रीपत की सपत लगतार तीसरी बार आज नरेंद्र मोधी लेंगे और उनके साथ कई ऐसे चहरे हैं जो मंत्रीपत की सपत लेने वाल अपने पीम आवास में कई चुनिंदा सांसदों के साथ चाय पर चर्चा की है देखिए तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पीम आवास में उन चुनिंदा सांसदों के साथ बैठक कर रहे थे जब वो कुछ बातों को लेकर वहां प पहले इन चुनिंदा सांसदों के साथ बातचीत का मतलब ही है कि इनको बताना कि कैसे शरकार चलानी है यानि कि ये तमाम नेता जो सामने बैठे आपको दिखाई दे रहे हैं वो आज मंत्रीपत की शपत ले सकते हैं जो खबर निकल कर सामने आ रही है उसमें अगर बिहार से ह बात करें तो जो सांसद सामने बैठे हैं उसमें जेडियू के पुर्व राष्ट्री अध्यक्ष ललन सिंग राज सभाज सांसद रामनात ठाकुर दिखाई दे रहे हैं लोचपा राम विलास के चिराग पासवान नजर आ रहे हैं जितन राम माजी भी आपको आगे बैठे दिखाई देंगे हलांकि उनकी नराजगी की भी खबर खूब निकल कर सामने आई थी कि राज्यमंत्री का दरजा उन्हें देने की ओफर आई और वो कैबिनेट मंत्री का दरजा चाहते थे लेकिन पीएम अवास में जाने का मतलब ही है कि जो नराजगी गुस्ता था वो ख हली बार सांसद बने राजभूशन चौधरी निसाद भी इस तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं तो यह जो तमाम आक्रे हैं वो बिहार से हम आपको दे रहे हैं जो पीएम अवास में इस चाय की चर्चा में हिस्सा लेने के लिए पहुँचे हैं शाम को शपत क्रहन समारो राश्रपती भवन में होगा और उससे पहले कि यह जो तश्वीर है यह सब कुछ बया कर रही है कि आज एक बड़ी संख्या में जो सांसद हैं वो प्रधान मंत्री के साथ अपने मंत्री पत की शपत लेते नजर आएंगे बिहार से कई नए चेहरे भी आपको देखने को आ राजभूशन चौधरी निसाद जो कि पहली बार मुझब परपूर से सांसद बने हैं वो भी इस बैठक में पहुचे हैं इस चर्चा में पहुचे हैं मतलब वो भी मंत्री पत की शपत ले सकते हैं लेकिन लोचपा राम विलास के राश्ट्रिय अध्यक्ष हाजिपूर के सांसद अपने पिता की विराशत को आगे बढ़ा रहे चिराक पास्वान भी अब मंत्री बनने जा रहे हैं और जदियू से एक राजसबा सांसद रामना ठाकूर और जदियू के पुरवराश्ट्रिय अध्यक्ष ललन सिंग की तस्वीर निकल कर सामने आ चुकी है वहीं ज उसरे राज्यों के सांसद यहां बैठे आपको नजर आए होंगे और ये आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से इस बार जो NDA की शरकार बन रही है उसमें शहयोगी दलों की अहमियत को भी तवज्जो दिया जा रहा है तो हर किसी को इंतजार बस आज साम साथ बचकर पंद्र मोदी बने रहिए का हमारे साथ तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद